हेलो एवरीवन, आज जो मैं आपको कराने जा रही हूँ ये मैं राइटिंग सेक्शन कराने जा रही हूँ। राइटिंग सेक्शन के अंदर एक मैं आपको एक पाई चार्ट का कि एक एनालिटिकल पैराग्राफ कैसे लिखा जाता है वो बताऊँगी। If you want to score 90 plus marks in English then please watch my videos, क्योंकि आपको पूरे सब कुछ इंग्लिश में पूरे मार्क्स मिलते हैं अगर आप बिल्कुल ध्यान से थोड़ा थोड़ा रोज़ स्टडी करते जाओ। ओके, देखो अब मैं इसके अंदर जो मैं एक पाई चार्ट का मैं ले रही हूँ, ये बहुत ईजी होता है लिखना, इसमें फुल मार्क्स मिलेंगे आपको और बहुत ज़्यादा ईजी है, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं कंज्यूम होगा इसका इसमें आपको समझने में। तो देखो एक पाई चार्ट दे रखा हो मान लो आपको एग्जाम में, ये एनालिटिकल पैराग्राफ में आता है, ठीक है। तो इस पाई चार्ट में ये दे रखा है, ये पाई चार्ट बना रखा है क्लासरूम असाइनमेंट 25 का। इसमें ये दे रखा है कि जो पेरेंट्स हैं उनसे पूछा गया है, क्या पूछा गया, on the reactions of parents. Reactions क्या होगा पेरेंट्स का to some questions in a survey conducted by a school to find out if parents are willing to send their children to school after phase 5 of the unlocking of COVID-19 restrictions. कि जैसे कोविड नाइन्टीन रिस्ट्रिक्शंस जब हटी तो पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल भेजना चाहेंगे या नहीं भेजना चाहेंगे, तो उसके ऊपर जो सर्वे कंडक्ट किया गया था उसके बेसिस के ऊपर ये पाई चार्ट बनाया गया। अब देखो इसके अंदर जो है ये स्टार्टिंग कैसे करते हैं, एक पैराग्राफ लिखना होता है और एक पाई चार्ट आपको ऐसे ही करके मिलेगा, या कोई भी बार बार ग्राफ का डायग्राम मिल सकता है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो ये जो है एक मैंने आपको पाई चार्ट का एग्जाम्पल लिया है। अब देखो इसमें सिंपल है, क्या दे रखा है, पाई चार्ट दे रखा है। अब इस पाई चार्ट के अंदर जो सबसे पहला है वो देखो 38% सबसे ज़्यादा है, जो 38% है इसका इस कलर में दे रखा है, ठीक है ना। और इसको दे रखा है कि will not send children to school until COVID nineteen vaccine is available, कि जब तक कि बच्चों की वैक्सीन नहीं लग जाती तब तक कि वो स्कूल नहीं भेजेंगे। इसी तरह से 38 के बाद क्या है आपका 23%, 23% में क्या आता है, ये ब्लैक कलर का है, तो ये ब्लैक कलर वाला साइन क्या दिखा रहा है, will send children to school only for term and final examination, कि वो बच्चों को स्कूल जो है सिर्फ टर्म एग्जामिनेशन के लिए भेजेंगे और फाइनल एग्जामिनेशन के लिए भेजेंगे, रेगुलर स्कूल नहीं भेजेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट दे रखा है फिर देखो नाइन ट्वेंटी थ्री परसेंट के बाद आता है 19%। 19% है ग्रे कलर में, तो ग्रे कलर क्या शो करता है, will send children to school if school takes all precautions of school distancing and sanitation. ये वो पेरेंट्स जो कह रहे हैं कि बच्चों को तो स्कूल भेजेंगे मगर सैनिटेशन प्रॉपर होना चाहिए, हाथ धोने के और सफाई नीटनेस होनी चाहिए और सोशल डिस्टेंसिंग, मतलब बच्चे मास्क पहन के एक दूसरे से दूर रहें, ठीक है ना। और उसके बाद जो है आता है हमारा 19% के बाद 17%। और जो 17% है देखो ये हल्का लाइट कलर है, तो ये हल्का लाइट कलर वाला बॉक्स क्या शो कर रहा है, will prefer to home school children, कि वो प्रेफर करेंगे कि होम स्कूल चिल्ड्रन। तो होम स्कूल चिल्ड्रन कौन से होते हैं, जिसमें कि स्कूल से वो बच्चों को घर पर ही पेरेंट्स ही क्या करते हैं, अपने आप पढ़ाते हैं, अपने आप ही टीचिंग कराते हैं। तो वो सिर्फ 17 ही परसेंट है जो लोग घर पे पढ़ाना चाहते हैं पेरेंट्स खुद।
ठीक है ना। और फिर बचा थ्री परसेंट, और थ्री परसेंट कह रहे हैं कि will send children to school as soon as it reopens, कि जैसे स्कूल खुलेगा हम अपने बच्चों को स्कूल भेज देंगे। तो ये सब तीन ही परसेंट लोग हैं। तो देखो सबसे पहले इसमें क्या करना है, आपको क्या करना है, पहले वाला मेजॉरिटी वाला देखना है और फिर सबसे जो कम वाला है परसेंटेज उसको देखना है। तो सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी वाले लोगों ने क्या कहा था, थर्टी एट परसेंट लोगों ने कहा कि will not send children to school until COVID nineteen vaccine is available, जब तक कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन नहीं लग जाती। इसका मतलब है कि ज़्यादातर पेरेंट्स स्कूल नहीं भेजना चाहते बच्चों को, ठीक है ना। तो ये आपकी कंक्लूजन में आ जाएगा। और थ्री परसेंट लोग कैसे हैं जो will send children to school as soon as it reopens, मतलब बहुत कम लोग जो हैं अपने बच्चों को स्कूल खुलते ही स्कूल भेजना चाहते हैं, ठीक है ना। तो ये अभी कंक्लूजन में आ जाएगा। बस इतना ही समझना है इसके अंदर कि क्या कहना चाह रहे हैं, और उसी के ऊपर बेस्ड आपका क्या बन जाएगा, पैराग्राफ बन जाएगा। तो बस स्टार्टिंग क्या कर देनी है आपने स्कूल में, जैसे एग्जाम आए, अगर आपको ऐसा पाई चार्ट आता है तो आपको स्टार्टिंग क्या कर देनी है, पहली लाइन है जो पैराग्राफ के ऊपर हेडिंग में दे रखी होंगी वो लिख देनी है। क्या दे रखा है इसके अंदर कि रिएक्शन दे रखा है, तो क्या लिखोगे आप इसके अंदर, the above pie chart shows, क्या दिखाता है अबव पाई चार्ट शोज, ऐसे करके लिखना है, रिएक्शन लिखना है, जो उसके अंदर ही लिखा है लाइन्स वही लिख देनी है फटाफट, ठीक है ना। रिएक्शन किसका, of the parents when they are asked about sending their children to school, जब उनको बच्चों पूछा गया कि वो स्कूल भेजेंगे कि नहीं भेजेंगे, ठीक है ना। ये तो स्टार्टिंग में ही है ना, पीछे पैराग्राफ में लिखा था, वही आपको अपने आप से लिख देना है। और क्या लिखना है आगे, एज इज क्लियर, अब देखो इस पाई, पाई चार्ट पे आ जाना फिर, as is clear from the pie chart, क्या क्लियर है इस पाई चार्ट से, देखो मेजॉरिटी, सबसे पहले क्या लिखोगे, majority that is thirty eight percent of the parents, ये जो स्टार्टिंग की लाइनें लिखी ना वही लिख देनी है, thirty eight percent of the parents will not send children to school until COVID nineteen vaccine is available. तो थर्टी एट परसेंट जो बात करें वो बात यहाँ लिख दो, ठीक है। उसके बाद जो थर्टी एट के बाद क्या है, ट्वेंटी थ्री परसेंट जो पेरेंट्स कह रहे हैं ऊपर लिखा है, वही बात आप यहाँ लिख दो कि twenty three percent will send to school for term and final examination, ठीक है ना। ट्वेंटी थ्री परसेंट के बाद नाइनटीन परसेंट की बात हो रही है, तो नाइनटीन परसेंट क्या कह रहे हैं, nineteen percent parents will send if school takes all precautions of social distancing and sanitation, ये कह रहे हैं ना। तो इस पे आ जाओ आप। फिर उसके बाद देखो seventeen percent, seventeen parents home school, home school children, ठीक है ना, सेवनटीन परसेंट ने होम स्कूल की बात करी। अब आपको वो आखिरी पे आ गया है, तो जब आखिरी का पोर्शन होता है वो क्या होता है, स्मॉल पोर्शन होता है, तो ओनली अ स्मॉल पोर्शन, तो आप क्या लिखोगे, only a small portion three percent will send children to school as soon as it reopens. देखो कितना सिंपल है कि ऊपर से ही उनको उतार के आपको नीचे अपनी लैंग्वेज में लिखते जाना है फटाफट से, ठीक है ना? और आपका पैराग्राफ बनता जाएगा और full marks you will get कि आप पैराग्राफ समझ चुके हैं कि क्या लिखना है। अब मेन क्या आता है इसके अंदर? कंक्लूजन आती है कि आपने क्या कंक्लूड किया। तो मैंने आपको बताया ना, जो मेजोरिटी कह रही है और जो लीस्ट कह रहा है उसके ऊपर जाना है आपको। मेजोरिटी ने क्या कहा कि हम स्कूल नहीं भेजेंगे, और बीच का हिस्सा क्या कह रहा है कि अगर ये प्रिकॉशंस होंगी तो हम स्कूल भेजेंगे। तो बीच में इन बातों से आपको सब कंक्लूजन निकालनी है। और जो लास्ट है जिसमें मतलब थ्री परसेंट है जो लोग कह रहे हैं, तो उसको क्या करोगे आप कि वो लोग नहीं चाहते, मतलब वो बात लोग नहीं चाहते कि हम जैसी थ्री परसेंट ने क्या कहा कि हम स्कूल भेज देंगे जैसे ही स्कूल खोलेंगे, तो ये बहुत कम लोग हैं, ठीक है ना। तो इस बात को आप मतलब कहोगे कि लोग ऐसा नहीं चाहते। तो आप क्या लिखोगे अब इसके बाद आपको क्या कर देना है, सब कंक्लूजन पे आ जाना है। क्या लिखोगे आप इसके अंदर? इट इज़ क्लियर, अभी आपने समझ लिया, अब आप क्या लिखोगे? It is clear from this pie chart. क्या लिखना है? ये चाय पाई चार्ट से क्लियर है दैट पेरेंट्स आर अफ्रेड. क्या समझते हो आप इसे कि पेरेंट्स को डर लग रहा है, अफ्रेड है of sending their children to school, कि वो बच्चों को स्कूल भेजने में डरते हैं, ठीक है ना। They want full protection for their children. बीच में से क्या समझ में आया कि अगर ये सब बातें होंगी तो अपने बच्चों को भेजेंगे, तो they want full protection for their children before sending to school. ये सब तो बस आप लिख सकते हो कि बीच वाले हिस्से में से क्या समझ रहे हो आप कि अगर स्कूल में क्या होगा, क्या करेंगे वो, प्रॉपर सैनिटेशन हो जाए, वैक्सीनेशन हो, सोशल डिस्टेंसिंग हो, बच्चों को दूर दूर बिठाया जाए, या क्लासेस ऐसी हो कि बच्चों को आधे बच्चों को पहले बुलाओ आधे बच्चों को बाद में बुलाओ, तो क्या होगा उसे सोशल डिस्टेंसिंग होगी। तो ये सब चीज़ें होंगी तो वो अपने बच्चों को भेजेंगे, ठीक है ना। So the schools should be careful. अब इन बातों में से क्या निकल के आता है रिजल्ट, तो आप अपना कंक्लूजन दे सकते हैं कि इसे स्कूल्स को क्या करना चाहिए, केयरफुल होना चाहिए, केयरलेस नहीं होना चाहिए इस प्रॉब्लम को लेके। सो दैट आप क्या लिख सकते हैं आप, so school should be careful and provide the best precaution to keep the children safe, ठीक है। तो आपको बिल्कुल फुल मार्क्स मिलेंगे। आप अपना बस थोड़ा सा एक दो लाइनें आपको अपनी ऐड करनी है और बीच में हिस्सा आपका सारा ऊपर से आ ही रहा है, तो आप ये कभी मिस मत करिए अपने एग्जाम में लिखना। Okay, thank you, thank you for watching my video. Please like, share and subscribe. Thank you.